जय हिंद। आज हम आपको सिखाने वाले हैं कैलिस्थेनिक्स। क्योंकि कैलिस्थेनिक्स क्या है, एक ऐसा स्किल है कि अगर आप सीख जाते हैं, अगर आप करने लगते हैं तो आप आम आदमी से पाँच गुना अपने बॉडी में स्ट्रेंथ जनरेट कर लोगे। आप सोचिए कि अगर आप सीख जाओगे तो क्या कर लोगे। और साथ साथ जो इसका स्किल होता है वो नेक्स्ट लेवल का होता है। पहला मसल अप, दूसरा hand stand, hand stand walk, dragon fly, मतलब आप सोच भी नहीं सकते हैं इसमें इतना इतना सारी स्किल है। अगर आप कर लोगे तो आप चुटकियों में किसी को भी इम्प्रेस कर लोगे। और साथ में आपका स्ट्रेंथ, आपका पावर, आपका एंडोरेंस, आपका स्टेमिना, सब चीज़ डबल हो जाएगी। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप घबराइए मत, आज हम आपको कंप्लीट गाइड करेंगे कि आपको पहला दिन कौन सी एक्सरसाइज से स्टार्ट करनी होगी। सिर्फ आप हमको टाइम दीजिए और हम आपको सिखाते हैं कैलिस्थेनिक्स। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप ये जानिए, जब आप कैलिस्थेनिक्स स्टार्ट करोगे तो आपको किन किन जगहों में स्ट्रेंथ होनी चाहिए, पावर होनी चाहिए। तो पहला क्या है, आपका शोल्डर। शोल्डर सबसे ज़्यादा मैटर करता है। दूसरा चीज़ क्या है, आपका पूरा आर्म्स में ताकत यानी ग्रिप। अगर आप किसी दुश्मन को पकड़ रहे हैं, मतलब ऐसा पकड़ रहे हैं कि उसका नानी याद आ जाए। तीसरी चीज़ क्या है, आपका कोर यानी आपका पेट का ताकत, ये सबसे ज़्यादा मैटर करता है। चौथी चीज़ क्या है, आपका लेग्स, आपके थाई में स्ट्रेंथ है या नहीं। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको पुशअप लगाना होगा। अगर आप एक बार में पाँच बार दस बार पुशअप करते हैं तो इससे आपका कुछ नहीं होगा, मतलब आप थोड़ा सा ठीक ठाक हैं। लेकिन क्या करना होगा, आपको मिनिमम बीस से पच्चीस बार एक बार में बिना थके हुए आपको पुशअप आनी चाहिए। और पुशअप कैसे लगाना है वो देखिए, नहीं तो बहुत लोग क्या गलती करते हैं, इस तरीके से पोजीशन में बीस बार कर लेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, तो क्या है, ये रॉन्ग फॉर्मेट है। फिर क्या करते हैं बहुत लोग ऐसे झुक के ऐसे करते हैं वन टू थ्री फोर। तो अगर आप ऐसे पचास भी कर लोगे तो आपका कोई भी किसी प्रकार का फ़ायदा नहीं करेगा, आपका स्ट्रेंथ ही डेवलप नहीं होगा। तो आपको सही फॉर्म में देखिए, जितना आपका शोल्डर है उससे हल्का सा बाहर करेंगे, और जितना आपका हिप है, कमर देख रहे हैं ना, उससे क्या करेंगे, हल्का सा बाहर करेंगे, मतलब हल्का सा माइनर, ठीक है। और अपनी चेस्ट को आगे की ओर झुकाएंगे इस तरीके से और टैप करेंगे ज़मीन के पास। देखिए ज़मीन पर टच किए, अप, नीचे गए, अप, नीचे गए, अप। तो इस तरीके से आपको करीबन बीस से पच्चीस बार आपको आनी चाहिए। और अगर आप नए बंदे, आपको पुशअप ही नहीं आता है कि हम पुशअप कैसे सीखें, तो आप घबराइए मत, सीरीज बना रहे हैं, आपको सारी चीज़ बताएंगे कि आपको पुशअप कैसे करना होगा, आपको पुलअप कैसे करना होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको ये भी क्लियर करेंगे कि पुशअप कैसे करेंगे। जो आप ये बीस से पच्चीस करने लगेंगे तो दूसरा चीज़ क्या है, आपका पुलअप। पुलअप के लिए एक बार चाहिए, अगर आपके पास बार नहीं है तो छज्जा से भी आपका काम चल जाएगा। तो क्या करना है, जितना आपका शोल्डर है उससे हल्का सा बाहर रखेंगे हाथ, और आपको क्या करना है, इस तरीके से एटलीस्ट आपको एक बार में कम से कम आठ से दस बार आनी चाहिए, और भी करेक्ट फॉर्म में। ऐसे किए, टच किए, देखिए नीचे फिर गए ऊपर, टच किए नीचे, फिर अप किए, टच किए नीचे। इस तरीके से आपको परफॉर्म कम से कम 8 से 10 बार करने लगेंगे, तब समझिए कि आप में इतना स्ट्रेंथ है कि आप कैलिस्थेनिक्स स्किल को ट्राई कर सकते हैं। बहुत लोग इसमें भी गलती क्या करते हैं, इस तरीके से पुलअप करते हैं। सबसे पहले तो पोजीशन उनका गलत रहता है, पूरा बाहर कर लेते हैं, जिससे क्या होता है उनका शोल्डर में प्रेशर आता है। और झटका देखिए आउट 2 3 इस तरीके से करते हैं। अगर आप ऐसे करने वालों में है तो आपको कुछ नहीं होगा। आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपना पुलअप फॉर्म को सुधारना होगा। तो जब आप इसको भी अच्छी तरीके से 8 से 10 करने लगेंगे तब समझिए कि आप में स्ट्रेंथ आ गया है। अब तीसरी चीज़ में क्या करना है, आपको कोर पे वर्क करना होगा। और कोर के लिए कौन सी एक्सरसाइज होगा, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको लेटना होगा। इस तरीके से लेट जाइए आप, ठीक है, और अपने पैर को हवा में उठाइए, इतना ज़्यादा इतना नहीं उठाना, सिंपल सा इतना उठाएंगे और अपने हाथ को ऐसे रखेंगे और अपने छाती से क्या करना है, पावर लगाना है और उठ जाना है। और आपको इस पोजीशन में एटलीस्ट 20 सेकेंड होल्ड रहना इस तरीके से। और फोकस सबसे ज़्यादा मैटर करता है आपका फोकस, कि आपका ध्यान कहाँ, आप ये कर रहे हैं और सोच क्या रहा है अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में, अपने किस चीज़ के बारे में, पढ़ाई के बारे में, तो कुछ नहीं होगा ना आप वहाँ करेंगे ना आप यहाँ करेंगे। तो फोकस कहाँ रहेगा आपका, पेट के पास, इस तरीके से। और अगर आप इसको 5 सेकेंड 6 सेकेंड होल्ड नहीं रह पा रहे हैं तो क्या करना होगा, आपको टाइम देना होगा। जब आप इन सारी चीज़ों को यानी पुशअप 20 से 25 बार, पुलअप 8 से 10 बार, कोर 40 सेकेंड जब करने लगोगे तब समझिए कि आपका अपर बॉडी में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ आ गया। अब क्या करना होगा, आपका लोअर बॉडी यानी आपका लेग्स में, आपके थाई में, ये क्या है आपका पिलर है और इसी से ही क्या रहते हैं हम लोग, खड़े रहते हैं। तो क्या करना होगा, सबसे पहले ऐसे पोजीशन बनाना है आपको इस तरीके से। देखिए देखिए पोजीशन देखिए, ठीक है, इस तरीके से आपको पोजीशन बनाना है। और क्या करना, आपको ऊपर उठना है, लेकिन इसको भी हवा में रखना है, जैसे ऐसे हवा में रखे, अब उठना ऊपर ऐसे करके, नॉर्मल रिलैक्स हो गया, फिर नीचे गया आराम से, फिर क्या करेंगे इसको हवा में उठाएंगे, अब उठेंगे। इस तरीके से आपको करीबन एक बार में 20 बार 25 बार आपको फॉलो करना होगा। अगर आप ये अच्छी तरीके से करने लगोगे तो आप ये मत सोचिए कि आपका ये सिर्फ इसमें स्ट्रेंथ आ रहा है, आप एक स्किल भी सीख रहे हैं। कौन सा स्किल, पिस्टल स्क्वाट, ये वाला, इस तरीके से ये वाला। तो क्या करेगा आपको, यही आपको हेल्प करेगा। तो जब आप अच्छी तरीके से 20 दिन 30 दिन 40 दिन परफॉर्म करने लगोगे तब खुद में आपको खुद पता चलेगा कि हाँ मेरा स्ट्रेंथ आम लोगों से डेवलप हो गया। अब हम क्या है, कैलिस्थेनिक स्किल सीखने के लिए प्रिपेयर्ड हैं।
लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, आपका फोकस, डेडिकेशन, आपका गोल, टारगेट कि हमको इतना दिन में सीखना है तो सीखना है। अगर आप ये सोचेंगे हम तो वीडियो देख लिए और पाँच दिन में सीख जाएंगे, तो आपको क्या है ये सोचना भरा में बहुत बड़ा आप बेवकूफ़ हैं। तो टारगेट सेट कीजिए कि हमको एटलीस्ट बीस दिन के अंदर, तीस दिन के अंदर सीखना है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपना भाई का यूट्यूब चैनल है सब्सक्राइब करके अपना भाई को खुशी को और ऊपर कर दीजिए। तब तक के लिए take care, love you, bye दोस्तों।